अध्याय पांच, Sundar Kaand. Ramcharitmanas के सभी खंडों में से इस खंड को Sundar Kaand क्यों कहा जाता है, जबकि परिस्थितियां अभी भी खतरे से खाली नहीं हैं? और दूसरा, इस कांड में श्री राम का नहीं, मुख्य रूप से हनुमान और रावण के भाई विभीषण का वर्णन है। इस कांड को Sundar Kaand कहने का संकेत हमें इन दोनों पात्रों, हनुमान और विभीषण के विशिष्ट गुणों से मिलता है। अब देखना यह है कि श्री राम के इन भक्तों में ऐसी क्या विशेषता है जिसने तुलसीदास जी को इस खंड का नाम Sundar Kaand रखने के लिए प्रेरित किया। सफलता की कुंजी। भारत में हनुमान अपने दो गुणों के लिए जाने जाते हैं, भक्ति और शक्ति। वास्तव में ये दोनों गुण एक दूसरे में इस प्रकार गुंथे हुए हैं कि एक से दूसरे को बल मिलता है। इस कांड में हनुमान के इन दोनों गुणों का बहुत सुंदर रूप देखने को मिलता है। तब हमारी समझ में आता है कि हनुमान ने किस प्रकार अपने स्वामी प्रभु राम के आशीर्वाद से इन दोनों गुणों को विकसित किया। हनुमान की परीक्षा। जब जामवान ने अपने बुद्धिमत्तापूर्ण वचनों से हनुमान को याद दिलाया कि उन्हें प्रभु राम की सेवा करने की शक्ति का वरदान मिला हुआ है और उन्होंने हनुमान को लंका जाकर सीता जी से मिलने और उनका समाचार प्रभु राम तक पहुंचाने के लिए प्रेरित किया, तो वह अति आनंदित हो उठे। उन्हें अपने भीतर एक विशेष प्रकार के आनंद और उत्साह का अनुभव हुआ और उन्होंने वानरों को विश्वास दिलाया कि वे श्री राम का कार्य करने में अवश्य सफल होंगे। फिर सबको मस्तक नवाकर हनुमान ने उनसे आग्रह किया कि उनके लंका से वापस आने तक वे सब यहीं समुद्र के किनारे रहकर उनकी प्रतीक्षा करें। तब हनुमान अपने हृदय में प्रभु राम के स्वरूप को धारण करके पास की एक पहाड़ी पर चढ़ गए और राम नाम का स्मरण करते हुए इतनी जोर से छलांग लगाई कि वे सीधे लंका की ओर ऐसे उड़ने लगे मानो श्री राम ने अपने धनुष से एक अचूक बाण छोड़ दिया हो। हनुमान को समुद्र के ऊपर से उड़ता देखकर समुद्र देवता को चिंता होने लगी कि यदि इस प्रकार बिना कहीं विश्राम किए हनुमान लगातार उड़ते रहे तो वह अवश्य ही थक जाएंगे। अतः उन्होंने समुद्र में डूबे मैनाक पर्वत को आदेश दिया कि वह समुद्र से निकलकर ऊपर आएं ताकि हनुमान उस पर थोड़ा विश्राम कर सकें। उनके आदेशानुसार मैनाक धीरे-धीरे समुद्र तल से ऊपर उठने लगा और अंततः उसकी चोटी पानी से ऊपर दिखाई देने लगी। जब हनुमान ने, जो अभी अधिक ऊंचाई पर नहीं थे, मैनाक पर्वत की चोटी को पानी से ऊपर उठते देखा तो वह समझ गए कि मैनाक उन्हें अपनी चोटी पर विश्राम करने के लिए आमंत्रित कर रहा है।
परंतु वहाँ रुककर आराम करने का उनका कोई इरादा नहीं था। अतः हनुमान ने उसकी उठती हुई चोटी को अपने हाथ से स्पर्श करके नम्रतापूर्वक उसका धन्यवाद किया। फिर सिर झुकाकर प्रणाम करते हुए कहा, प्रभु राम का कार्य किए बिना मुझे विश्राम नहीं। इतना कहकर वे आगे बढ़ गए। आकाश से देवताओं ने जब हनुमान को जाते देखा तो उन्होंने सर्पों की माता सुरसा को हनुमान की परीक्षा लेने के लिए भेजा। सुरसा उनकी ओर आगे बढ़ी और उन्हें धमकाते हुए कहने लगी, आज तो देवताओं ने मेरे लिए अति उत्तम आहार भेजा है। हनुमान ने विनम्रता से उत्तर दिया, कृपया पहले मुझे श्री राम का कार्य करने दें। उनका कार्य पूरा करके जब मैं सीता जी का समाचार उन तक पहुँचा दूँगा तो मैं वचन देता हूँ कि मैं स्वयं ही लौटकर आऊँगा और सहर्ष आपके मुख में प्रवेश करके आपका भोजन बनूँगा। परंतु हे माता, कृपा करके अब मुझे जाने दीजिए। जब सुरसा ने किसी प्रकार भी उनकी बात नहीं मानी तो उन्होंने उसे ललकारते हुए कहा, ठीक है, तो अब तुम मुझे खा ही लो। हनुमान के विशाल शरीर को देखते हुए सुरसा ने अपना मुख एक योजन, यानी लगभग आठ मील चौड़ा कर लिया। हनुमान ने तब अपने शरीर को उससे दोगुना विशाल कर लिया। सुरसा ने अपना मुख बढ़ाकर सोलह योजन का किया तो हनुमान बत्तीस योजन के हो गए। जैसे जैसे सुरसा अपना मुख बड़ा करती, हनुमान उससे दोगुना विशाल हो जाते। इस तरह करते करते सुरसा ने अपने मुख को आठ सौ योजन का कर लिया। तब हनुमान जी ने अपना आकार एकदम बहुत छोटा किया और शीघ्रता से उसके मुँह में घुसकर बाहर निकल आए। हनुमान ने तब सिर नवाकर उससे लंका जाने की अनुमति मांगी। सुरसा हनुमान की बुद्धिमता और चतुराई से बहुत प्रसन्न हुई और उसने स्वीकार किया कि देवताओं ने उसे हनुमान की बल बुद्धि की परीक्षा लेने के लिए भेजा था। उसने कहा, वत्स, अब मैं जान गई हूँ कि तुम बल बुद्धि के भंडार हो और मुझे पूरा विश्वास है कि तुम श्री राम का निर्धारित कार्य बहुत अच्छी तरह पूरा करोगे। उन्हें यह आशीर्वाद देकर सुरसा वहाँ से चली गई और हनुमान जी भी हर्षित होकर उड़ चले। आगे समुद्र में एक राक्षसी रहती थी। वह अपनी माया से आकाश में उड़ते हुए पक्षियों को पकड़ लेती थी। वह पानी में उनकी परछाई देखकर उस परछाई को पकड़ लेती, जिससे वह पक्षी उड़ नहीं सकते थे और पानी में गिर जाते थे। तब वह उनको पकड़कर खा जाती थी।
राक्षसी ने जब उड़ते हुए हनुमान की परछाई को पानी में देखा तो उसने उसी छल से उनको नीचे गिराने की कोशिश की, परंतु हनुमान तुरंत ही उसके छल को जान गए और उसे मार गिराया। इसके पश्चात हनुमान निर्विघ्न उड़ते गए और शीघ्र ही लंका के तट पर पहुँच गए। प्रायः जब कोई अच्छा या नेक काम करने लगता है या आध्यात्मिक मार्ग पर कुछ उन्नति करने लगता है तो उसके संकल्प की परीक्षा के लिए उसे भी कई परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है। जब हनुमान अपने लक्ष्य के लिए निकले तो उन्हें भी परीक्षा देनी पड़ी। समुद्र में रहने वाली राक्षसी ने उन्हें नीचे गिराने की कोशिश की। मैनाक पर्वत ने विश्राम का प्रलोभन देकर उनकी गति को मंद करने का प्रयत्न किया। सर्पों की माता सुरसा ने भी उनके कार्य में विघ्न डालने और उन्हें काबू करने की पूरी कोशिश की। परंतु दृढ़ प्रतिज्ञ हनुमान अपने कार्य में किसी प्रकार की देरी सहन नहीं कर सकते थे। उन्हें पूर्ण विश्वास था कि करुणा निधान प्रभु राम की कृपा से वह अपना कार्य अवश्य पूरा कर लेंगे। हनुमान के लिए ये रुकावटें ही सफलता की अनुपम सीढ़ियाँ बन गईं, जो अंततः उन्हें विजय के लक्ष्य तक ले गईं। रामकथा सुनाते हुए शिव जी पार्वती से कहते हैं, हे प्रिय, हनुमान ने जिस तरह अपने मार्ग में आने वाली विघ्न बाधाओं का सामना किया, इसमें हनुमान की कोई चतुराई या बड़ाई नहीं। यह तो प्रभु राम की कृपा और उनके नाम का प्रताप है, जो स्वयं काल को भी खा जाता है। लंका पहुंचकर हनुमान एक पहाड़ी की चोटी पर चढ़कर पूरे द्वीप का निरीक्षण करने लगे। उन्होंने देखा कि लंका नगरी एक बहुत बड़े किले के अंदर है, जिसके चारों ओर बहुमूल्य मणियों से जड़ित स्वर्ण निर्मित बहुत ऊँची चार दीवारी जगमगा रही है। उसके अंदर बहुत से सुंदर सुंदर घर, महल, बाग बगीचे, फुलवाड़ियाँ, झीलें, कुएँ और बावलियाँ थीं। हाथी, घोड़े, रथों, खच्चरों और पैदल राक्षस सेना के अनेक दल पूरे किले में फैले हुए थे। शूरवीर योद्धाओं के दल हर समय किले की सुरक्षा के लिए तैनात रहते थे। अनगिनत रक्षकों के दल को पहरा देते देखकर हनुमान ने निश्चय किया कि वह बहुत छोटा रूप धारण करके रात्रि के अंधकार में नगर में प्रवेश करेंगे ताकि उनको कोई देख न ले। जब रात हुई तो प्रभु नाम का स्मरण करते हुए हनुमान ने मच्छर जितने छोटे कीड़े का आकार बना लिया और द्वार से प्रवेश करने का प्रयत्न किया, जिस पर लंकिनी नामक एक बहुत सतर्क राक्षसी पहरा दे रही थी। उसने हनुमान को ललकारते हुए कहा, मुझे अनदेखा करके तुम अंदर जाने का दुस्साहस कैसे कर रहे हो? हे मूर्ख, क्या तुम नहीं जानते मैं कौन हूँ?
लंका में घुसने वाले सभी चोरों को मैं खा जाती हूँ। अब उससे बचने का और कोई उपाय न देखकर हनुमान अपने असली रूप में प्रकट हो गए और उसे इतने ज़ोर का घूंसा मारा कि वह खून की उल्टी करती हुई धरती पर लुढ़क गई। स्वयं को संभालकर वह शीघ्रता से उठी और डर के कारण हाथ जोड़कर विनती करने लगी। उसने बताया, जब ब्रह्मा जी ने रावण को वरदान दिया था तो मैं भी वहाँ उपस्थित थी। उस समय ब्रह्मा जी ने मुझे सावधान किया था कि जब कोई वानर मुझे गंभीर रूप से घायल कर देगा तो समझ लेना कि राक्षस कुल के विनाश का समय आ गया है। लंकिनी ने कहा, हे तात, मैंने अवश्य ही कोई पुण्य कार्य किया होगा, जो मैं श्री राम के दूत को अपनी आँखों से देख पा रही हूँ। वत्स, यदि स्वर्ग और मोक्ष के सारे सुखों को तराजू के एक पलड़े में रख दिया जाए और दूसरे में संतों की क्षण मात्र की संगति से मिलने वाले आनंद को रखा जाए तो भी संतों की संगति वाला पलड़ा ही भारी रहेगा। अर्थात स्वर्ग और मोक्ष के सारे सुख मिलकर भी एक क्षण के सत्संग की बराबरी नहीं कर सकते। अयोध्या के राजा रामचंद्र को अपने हृदय में धारण करके नगर में प्रवेश करके सब काम कीजिए। जिस पर श्री राम की कृपा दृष्टि होती है, उसके लिए विष अमृत हो जाता है। शत्रु मित्र बन जाते हैं और विशाल समुद्र गाय के खुर के समान एक छोटा गड्ढा बन जाता है। अग्नि शीतल हो जाती है और सुमेरु पर्वत केवल धूल के एक कण के समान हो जाता है। प्रबिसि नगर कीजे सब काजा, हृदयम राखी कोसलपुर राजा। गरल सुधा रिपु कर ही मिताई, गोपद सिंधु अनल सितलाई। गरुड़ सुमेरु रेणु समताही, राम कृपा करि चितवा जाही। सीता की खोज में हनुमान का विभीषण से सहायता मांगना। तब हनुमान ने बहुत छोटा रूप धारण करके प्रभु राम का स्मरण करते हुए नगर में प्रवेश किया और सीता की खोज आरंभ कर दी। वह एक एक महल में जाकर सीता की खोज करने लगे। फिर वह रावण के अति आकर्षक महल में गए, जहाँ उन्होंने रावण को शयन करते देखा, परंतु सीता जी कहीं भी दिखाई नहीं दी। रावण के महल से बाहर निकलकर हनुमान को एक और भव्य महल दिखाई दिया, जिसके आँगन में मंदिर बना हुआ था। उन्हें यह देखकर बहुत प्रसन्नता हुई कि मंदिर की बाहरी दीवारों पर विशेष रूप से प्रभु राम के धनुष और बाण के चिन्ह अंकित किए हुए थे। पास में नई नई कोपलों वाले पौधे पवित्र तुलसी के लहरा रहे थे। यह सब देखकर उन्होंने अनुमान लगाया कि यह भवन निश्चित रूप से किसी प्रभु प्रेमी सज्जन का ही हो सकता है।
वह महल रावण के छोटे भाई विभीषण का था, जो राक्षस होते हुए भी प्रभु राम का अनन्य भक्त था। हनुमान आश्चर्यचकित थे कि राक्षसों की इस नगरी में किसी पुण्य आत्मा सज्जन का मिलना वह स्वप्न में भी नहीं सोच सकते थे। ठीक उसी समय विभीषण जाग गए और उन्होंने दो बार राम नाम का उच्चारण किया। श्री राम का नाम सुनकर हनुमान अत्यंत उत्साहित हो गए। ऐसा मन में विचार करके कि सज्जन पुरुष से बात करने में उनके काम की कोई हानि नहीं होगी, हनुमान ने विभीषण से बात करने का निश्चय किया। वह एक ब्राह्मण का वेश बनाकर विभीषण के महल के द्वार पर गए और उच्च स्वर में मंत्रों का उच्चारण करने लगे। सुनते ही विभीषण बाहर आए तो एक ब्राह्मण को द्वार पर खड़े देखकर सिर झुकाकर प्रणाम किया और पूछा, हे ब्राह्मण देवता, आप कौन हैं और यहाँ लंका में आने का आपका क्या प्रयोजन है? कृपया मुझे बताइए, क्या आप कोई प्रभु भक्त हैं? क्योंकि आपको देखकर मेरे हृदय में अपने आप ही अत्यंत प्रेम उमड़ रहा है। क्या आप दीनों पर दया करने वाले स्वयं प्रभु राम हैं, जो मुझ जैसे तुच्छ सेवक को दर्शन देकर कृतार्थ करने आए हैं? विभीषण की नम्रता देखकर हनुमान के सभी संदेह दूर हो गए। वह ब्राह्मण का रूप त्याग कर अपने असली रूप में प्रकट हो गए। तब उन्होंने विभीषण को प्रभु राम के चौदह वर्ष के वनवास और सीताहरण की सारी कथा कह सुनाई और बताया कि वह प्रभु राम के सेवक बनकर सीता जी की खोज में लंका आए हैं। राम के नाम का स्मरण करते ही दोनों भक्तों का शरीर पुलकित हो गया और उनके गुणों का गान करते करते दोनों के हृदय आनंदमग्न हो गए। देखा जाए तो हनुमान और विभीषण दोनों ही अलग अलग पृष्ठभूमि से संबंध रखते थे। हनुमान वानर जाति से थे और विभीषण लंका के राजसी परिवार के एक राक्षस थे। परंतु दोनों में एक ही समानता थी कि दोनों प्रभु राम के अनन्य भक्त थे। श्री राम का नाम लेते ही दोनों का हृदय विरह वेदना से व्याकुल हो गया और दोनों की आँखों से प्रेम के आँसू बहने लगे। यह है प्रेम और भक्ति की शक्ति, जो दो प्रेमियों के मध्य रूप, रंग, जाति, संस्कृति और सामाजिक तथा आर्थिक पृष्ठभूमि के सारे अंतर को मिटाकर एक कर देती है। दक्षिण भारत के एक संत त्यागराज जी कहते हैं, इससे अधिक परम आनंद की और क्या बात हो सकती है? हे राम, जब प्रेमी भक्तों के हृदय मिलकर एक हो जाते हैं तो इससे अधिक मंगलमय और कुछ हो ही नहीं सकता। विभीषण ने तब अपनी व्यथा सुनाते हुए कहा।
हे पवनपुत्र हनुमान, मैं आपको अपने दुख का क्या वर्णन करूँ? मैं यहाँ लंका में इन क्रूर और भयानक राक्षसों के बीच ऐसे रह रहा हूँ जैसे तेज नुकीले दांतों के बीच बेचारी जीभ। हे तात, मुझे बताइए कि क्या मुझे अनाथ जानकर सूर्यकुल के नाथ प्रभु राम कभी मुझ पर भी अपनी दया मेहर बरसाएँगे? मेरा राक्षसी शरीर तामसिक है, अर्थात ऐसा शरीर जो अज्ञानता के अंधकार में ही डूबा रहता है, जिसके कारण मैं कुछ साधनों से वंचित हूँ और मेरे मन में प्रभु के चरण कमलों के प्रति पर्याप्त प्रेम भी नहीं है। परंतु हे हनुमान, तुम्हें देखकर मुझे कुछ विश्वास हो गया है कि प्रभु कृपा के बिना संत नहीं मिलते। यह केवल प्रभु राम की ही कृपा है जो आपने मुझे यहाँ आकर दर्शन दिए हैं। विभीषण के हृदय की व्याकुलता देखकर हनुमान बहुत प्रभावित हो गए। बड़ी नम्रता और दीनता से उन्होंने कहा, हे विभीषण, सुनो, प्रभु राम की यही रीति है कि वे सेवकों से सदा ही प्रेम करते हैं। मुझे ही देख लीजिए, मैं तो किसी उच्च कुल से नहीं, केवल एक चंचल वानर हूँ और मुझमें कोई योग्यता भी नहीं। वास्तव में हम वानर तो इतने तुच्छ जीव हैं कि प्रातःकाल यदि कोई हमारा नाम भी ले ले तो उसे दिन भर भोजन नसीब नहीं होता। हे मित्र, मैं तो इतना अधम हूँ, फिर भी दयालु प्रभु राम ने मुझ पर इतनी कृपा की है। प्रभु राम का गुणगान करते हुए हनुमान की आँखें नम हो गईं और उन्होंने कहा, हे विभीषण, वे लोग कितने अभागे हैं जो ऐसे कृपाल दीनदयाल प्रभु को भुलाकर विषय विकारों के पीछे भटकते रहते हैं। इस प्रकार प्रभु की महिमा का गुणगान करते हुए हनुमान को अपने हृदय में परम शांति का अनुभव हुआ। तब विभीषण ने उन्हें बताया कि सीता जी को कहाँ और कैसे रखा गया है। फिर हनुमान ने उनका आभार प्रकट करते हुए उनसे विदा ली। सीता जी जहाँ रहती थी, उस अशोक वाटिका में पहुंचकर हनुमान ने अपना आकार फिर छोटा कर लिया। वृक्षों के समूह में से उड़ते हुए हनुमान ने सीता जी को देखकर मन ही मन उन्हें प्रणाम किया। अशोक वृक्ष के नीचे बैठी सीता जी कितनी दुर्बल और लाचार दिखाई दे रही थीं। वह अपने हृदय में निरंतर श्री राम के गुणों का स्मरण करती हुई बैठी थीं। उनकी दृष्टि अपने पैरों पर थी, पर मन में वह श्री राम के चरण कमलों के ध्यान में लीन थीं। सीता जी की मूक व्यथा से हनुमान भी बहुत व्यथित हो गए।
हनुमान का रावण द्वारा सीता को प्रताड़ित करते हुए देखना। हनुमान पत्तों में छिपकर उस वृक्ष की टहनी पर बैठ गए, जिसके नीचे सीता जी बैठी हुई थीं। वह अभी मन में विचार ही कर रहे थे कि सीता जी का दुख कैसे दूर किया जाए। तभी उन्होंने राजसी पोशाक में सजकर आए रावण को अशोक वाटिका में प्रवेश करते देखा। उसके साथ उसकी पत्नी मंदोदरी और अन्य राक्षसी सेविकाएँ भी थीं। रावण सीता जी को इतना विवश कर देना चाहता था कि वह उसकी बात मान जाए और महलों में उसकी रानी बनकर रहे। उसने कई प्रकार के प्रलोभन देकर सीता जी को वश में करने की कोशिश की। कभी मधुर और कभी कठोर स्वर में, कभी धमकाने के लहजे में और कभी खुशामद करते हुए, अर्थात उस दुष्ट ने सीता जी को साम दाम, भय, भेद आदि दिखलाकर हर तरीके से डराने की कोशिश की। पहले उसने विनीत स्वर में कहा, हे सुमुखी, हे सयानी, मेरी ओर एक बार आँख उठाकर देख तो सही, मैं तुम्हें वचन देता हूँ कि मैं तुम्हें अपनी महारानी बनाकर रखूँगा। मंदोदरी सहित सभी रानियाँ तुम्हारी दासी बनकर रहेंगी। अपने प्रियतम श्री राम का स्मरण करते हुए सीता जी ने एक घास का तिनका तोड़ा और पर्दे के प्रतीक के रूप में उस तिनके की ओट लेकर कहा, हे दशशीश रावण, सुनो, क्या कभी जुगनू के प्रकाश से कमलिनी खिल सकती है? यह बात अच्छी तरह जान लो कि सूर्य के समान प्रकाशमान श्री राम के सामने तुम एक जुगनू के समान हो। क्या तुम श्री राम के बाण की शक्ति को नहीं जानते? हे पापी, मुझे अकेली देखकर तूने धोखे से मेरा अपहरण किया है। हे नीच, निर्लज, क्या तुझे अपने किए पर जरा भी शर्म नहीं आती? रावण को जुगनू और श्री राम को सूर्य के समान बताने वाले सीता जी के कठोर वचनों को सुनकर वह क्रोधित हो उठा। अपनी तलवार लहराते हुए उसने कहा, सीता, तुमने मेरा घोर अपमान किया है। मैं अपनी तलवार से अभी तुम्हारे सिर को धड़ से अलग कर सकता हूँ। यदि तुमने शीघ्र ही मेरी बात नहीं मानी तो हे सुंदरी, तुम्हें अपने जीवन से हाथ धोना पड़ेगा। सीता जी ने साहसपूर्वक उत्तर देते हुए कहा, हे दशग्रीव, मेरे स्वामी श्री राम की भुजाएँ नील कमल की माला के समान सुंदर और हाथी की सूंड की तरह विशाल और बलशाली हैं। हे मूर्ख, मेरी प्रतिज्ञा भी सुन ले। या तो वे भुजाएँ मेरे गले का हार बनेगी या फिर तेरी तलवार। तब रावण की तलवार चंद्रहास को संबोधित करते हुए सीता ने कहा, हे चंद्रहास, तू ही मेरा दुख दूर कर दे। तेरी धार शीतल, तीव्र और श्रेष्ठ है। प्रभु राम के विरह की अग्नि बहुत पीड़ादायक है। तू अपनी शीतल धार से इस अग्नि को हर ले। सीता के ये वचन सुनते ही रावण उन्हें मारने के लिए दौड़ा, परंतु उसकी पत्नी मंदोदरी ने मर्यादा की बात कहकर उसे शांत किया। तब रावण ने सब राक्षसियों को बुलाकर उन्हें सीता जी को डराने धमकाने का आदेश दिया और सीता जी को अंतिम चेतावनी देते हुए कहा कि यदि एक महीने के अंदर तुमने मेरी बात ना मानी तो मैं इस तलवार से तुम्हारा वध कर दूँगा। इतना कहकर रावण अपने महल में लौट गया। हमारा मन भी सीता रूपी आत्मा को लुभाने या धमकाने के लिए कई तरह की चालें चलता है। आरंभ में रावण सीता जी को लुभाने के लिए कई तरह के प्रलोभन देता है। जब सीता जी श्री राम के प्रति अपनी निष्ठा पर दृढ़ रहती हैं तो रावण भयंकर राक्षसियों को सीता जी को डराने धमकाने का आदेश देता है, ताकि वे उसका ध्यान भंग करके उसे प्रभु राम से विमुख कर सकें। इसी प्रकार हम भी जब कोई नेक कर्म करने का निश्चय करते हैं तो हमारे अहंकार, भय और असुरक्षा की भावनाएँ हमें परेशान करने लगती हैं और निरंतर हमारे विश्वास को तोड़ने और हमें परमात्मा से विमुख करने की कोशिश करती रहती हैं। रावण के जाते ही दुष्ट राक्षसियों ने सीता जी को घेर लिया और तरह-तरह के भयंकर मुँह बनाकर सीता जी को बुरा भला कहकर डराने लगी। उनमें से त्रिजटा नाम की राक्षसी प्रभु राम की भक्त और दयालु स्वभाव की थी। उसने सभी राक्षसियों को बुलाकर कहा कि वे सीता जी को कष्ट न पहुंचाएँ। यदि वे अपना भला चाहती हैं तो उनकी सेवा करें। त्रिजटा ने उन्हें बताया कि उसने स्वप्न में देखा है कि एक वानर ने आकर सारी लंका जला दी है और राक्षसों की सारी सेना नष्ट हो गई है। उसने आगे बताया कि उसने सपने में देखा है कि रावण के दसों सिर मूड़े हुए और बीसों भुजाएँ कटी हुई हैं और वह नग्न अवस्था में गधे पर सवार होकर दक्षिण दिशा की ओर जा रहा है। दक्षिण दिशा यम की दिशा मानी जाती है, जिसका अर्थ है कि रावण की मृत्यु निश्चित है। उसने यह भी देखा कि लंका का राज्य विभीषण को मिल गया है और लोग नगाड़े बजा बजाकर श्री राम की जय जयकार कर रहे हैं। त्रिजटा ने बताया कि उसे तीव्र पूर्वाभास हो रहा है कि उसका सपना कुछ ही दिनों में शीघ्र पूर्ण होने वाला है। त्रिजटा के वचन सुनकर राक्षसियाँ भयभीत हो गईं और उन्होंने सीता जी को डराना धमकाना बंद कर दिया। फिर सीता जी के चरणों में गिरकर उनसे क्षमा मांगी और इधर-उधर चली गईं।
तब व्याकुल सीता जी ने हाथ जोड़कर त्रिजटा से कहा, हे माता, इस संकट की घड़ी में तू ही मेरी साथी है। कुछ ऐसा उपाय करो जिससे शीघ्र ही मैं इस शरीर का त्याग कर सकूँ। अपने स्वामी से वियोग का एक एक पल अब मेरे लिए असहनीय हो गया है। हे माता, आप कुछ सूखी लकड़ियाँ लाकर उसकी चिता बनाकर उसमें आग लगा दीजिए, जिसमें मैं अपने शरीर को भस्म कर सकूँ। हे सयानी, यदि आप मुझसे प्रेम करती हैं तो मेरा यह काम कर दीजिए। रावण के वचन मेरे हृदय में शूल की भांति चुभ रहे हैं, अब और सहन नहीं होते। सीता जी के दुख भरे वचन सुनकर त्रिजटा द्रवित हो गई। उसने सीता जी के पैर पकड़ लिए और बड़े स्नेह से उसका हौसला बढ़ाते हुए कहा कि वह निराश न हो और प्रभु के बल, पराक्रम और महिमा पर विश्वास रखें। उसने व्याकुल सीता जी को शांत करने के लिए मधुर स्वर में कहा, हे सुकुमारी, रात्रि के इस पहर में लकड़ियों और आग का मिलना संभव नहीं है। इस प्रकार सीता जी को सांत्वना देकर वह अपने घर चली गई। सीता जी दुखी होकर कह उठी, लगता है विधाता ही मेरे प्रतिकूल हो गया है। अब न तो अग्नि मिलेगी और न ही मेरी पीड़ा का अंत होगा। ऊपर आकाश में इतने तारे अंगारे की तरह चमक रहे हैं, परंतु उनमें से एक भी मेरी सहायता के लिए नीचे क्यों नहीं गिरता? चंद्रमा भी तेज प्रकाश से दमक रहा है, परंतु वह भी मुझे अभागी जानकर अपने प्रकाश की एक चिंगारी मुझ पर नहीं बरसाता। हे अशोक वृक्ष, तुम्हारा तो नाम भी अशोक, अर्थात शोक को हरने वाला है। कम से कम तुम तो मेरी विनती सुनो और मेरा शोक हर लो। तुम्हारी नई नई कोमल पत्तियाँ अग्नि जैसे रंग की हैं। मुझे उनकी ज्वाला देकर मेरे जीवन का अंत कर दो। हनुमान द्वारा सीता जी को सांत्वना। सीता जी को इतना दुखी और निराश देखकर अशोक वृक्ष पर बैठे हनुमान का एक एक पल एक युग के समान व्यतीत हो रहा था। उन्होंने श्री राम की दी हुई सोने की अंगूठी सीता जी के सामने डालकर अपना भेद प्रकट करने का निश्चय किया। सीता जी ने जब चमचमाती सोने की अंगूठी को नीचे गिरते देखा तो सोचा कि शायद अशोक वृक्ष ने ही उनकी प्रार्थना सुनकर एक अंगारा गिरा दिया है।
उन्होंने लपक कर उसे उठाया तो श्री राम के नाम से अंकित अंगूठी को देखकर वह हर्ष, शोक और विस्मय की मिलीजुली भावना से व्याकुल हो उठी। वह जानती थीं कि श्री राम तो अजेय हैं। उनकी अंगुली से यह अंगूठी निकालना किसी के लिए भी संभव नहीं है। और उनको यह भी विश्वास था कि माया या छल से कोई ऐसी दिव्य अंगूठी को बना भी नहीं सकता। उनके मन में विचारों का तूफ़ान उठने लगा कि यदि यह अंगूठी श्री राम की ही है तो यह यहाँ आई कैसे? हनुमान ऊपर वृक्ष की शाखाओं में छिपे इस दृश्य को देख रहे थे। जब उन्होंने देखा कि सीता जी विचारों की उथल-पुथल में खोई हैं तो वह मधुर स्वर में श्री राम का गुणगान करने लगे। हनुमान की आवाज़ से सीता जी का ध्यान उस ओर गया। श्री राम का गुणगान सुनते ही उनके हृदय का सब शोक संताप जाता रहा। यद्यपि सीता जी नहीं जानती थीं कि कौन बोल रहा है, फिर भी उसकी वाणी से इतनी मंत्रमुग्ध हो गईं कि कान लगाकर ध्यानपूर्वक सुनने लगीं। हनुमान ने आदि से अंत तक सारी कथा कह सुनाई, जिसे सीता जी बड़े मनोयोग से सुनती रहीं। परम आनंद से अभिभूत होकर सीता जी ने ऊपर देखते हुए कहा, मधुरता से भरी तुम्हारी यह कथा कानों में अमृत घोल रही है। परंतु हे भाई, तुम जो भी हो, छिपकर क्यों बैठे हो? अपने आप को प्रकट क्यों नहीं करते? हनुमान वृक्ष से कूद पड़े और ज़मीन पर लेटकर सीता जी को दंडवत प्रणाम किया। वानर को देखकर सीता ने भय और विस्मय से अपना मुख फेर लिया। हनुमान ने अपना परिचय देते हुए कहा, हे माता, मुझ पर विश्वास कीजिए, मैं श्री राम का दूत हूँ। मैं करुणा निधान प्रभु राम की शपथ लेकर कहता हूँ कि मैं सत्य कह रहा हूँ। जो अंगूठी मैंने वृक्ष से गिराई है, वह स्वयं प्रभु राम ने मुझे दी थी, ताकि मैं आपको उनकी निशानी दिखा सकूँ। सीता जी अभी भी उलझन में थीं और कहने लगीं, तुम वानर और श्री राम एक श्रेष्ठ नर नर और वानर में यह मित्रता कैसी? हनुमान ने तब श्री राम से मिलने की सारी कथा कह सुनाई। प्रत्येक घटना को सुनाते हुए हनुमान के शब्दों से छलकते प्रेम को देखकर सीता को विश्वास हो गया कि यह मन, वचन और कर्म से प्रभु का भक्त और उनका सच्चा सेवक है।
अब हनुमान के प्रति उनका स्नेह और अधिक बढ़ गया। आँखों से अश्रुधारा बहने लगी और शरीर पुलकित हो गया। सीता जी ने कहा, हे तात, अपने स्वामी श्री राम की विरह वेदना में मैं निराशा और शोक के सागर में डूब रही थी। तुम मेरे लिए जीवन रक्षक जहाज़ बनकर आए हो। अब मुझे बताओ कि मेरे स्वामी श्री राम कैसे हैं और उनके छोटे भाई कुशल से तो हैं? मेरे स्वामी स्वभाव से ही कोमल हृदय, कृपालु और विनम्र हैं। फिर वे मेरे प्रति इतने कठोर और उदासीन क्यों हैं? श्री राम अपने सेवकों पर बहुत दयालु हैं। कृपया मुझे बताओ कि क्या वे कभी मुझे याद भी करते हैं या नहीं? हे वत्स, मुझे दोबारा उस श्यामल मुख के दर्शन करने का सुख कब प्राप्त होगा? इसके आगे वह एक शब्द भी नहीं बोल पाईं और उनकी आँखों से आँसू बहने लगे और वह श्री राम को पुकार कर कहने लगी, हे नाथ, आपने मुझे बिल्कुल ही भुला दिया है। क्यों? प्राणनाथ, क्यों आपने मुझे अकेला छोड़ दिया है? आगे वह एक शब्द भी नहीं बोल पाईं और उनकी आवाज़ हृदय विदारक सिसकियों में डूब गई और फिर धीरे धीरे खामोश हो गई। सीता जी को विरह से व्याकुल देखकर उनको सांत्वना देने के लिए हनुमान अति कोमल और विनीत स्वर में बोले, हे माता, श्री राम अपने छोटे भाई सहित कुशल से हैं, परंतु आपके कष्ट और पीड़ा के विषय में सोचकर कृपा सिंधु श्री राम भी दुखी हो जाते हैं। हे माता, आप अपना मन छोटा ना करें। मेरा विश्वास कीजिए, जितनी आप दुखी हैं, प्रभु राम आपसे अधिक दुखी हैं। हे माता, अब आप मन में धैर्य धारण करके श्री राम का संदेश सुनिए। जैसे ही हनुमान श्री राम का संदेश सुनाने लगे, उनका गला रुंध गया और आँखों से प्रेम के आँसू बहने लगे। हनुमान ने बताया कि श्री राम ने कहा है, हे सीते, तुम्हारे वियोग में ऐसा लगता है जैसे सारा संसार ही मेरे प्रतिकूल हो गया है। वृक्षों की नई लाल लाल कोमल पत्तियाँ मुझे अग्नि की तरह जलाती हैं। रात काल रात्रि के समान भयंकर और चंद्रमा की किरणें सूर्य के समान जलाने वाली हो गई हैं। सुंदर कमल के फूल मानो नुकीले भाले बन गए हों और बादल मानो खौलते हुए तेल की वर्षा कर रहे हों। तुम्हारे साथ जो सब कुछ सुखदायक था, अब वही पीड़ादायक बन गया है। हे सीता, तुम्हारे बिना शीतल सुगंधित समीर सांप की फुफकार की तरह जहरीली हो गई है।
काश मैं अपना दुख किसी को कह पाता तो शायद मेरे मन का बोझ कुछ हल्का हो जाता। परंतु मैं जानता हूँ कि मेरी व्यथा को समझने वाला कोई नहीं। प्रिय, सच्चे प्रेम का यह संबंध केवल मैं जानता हूँ और मेरा हृदय। परंतु मेरा यह हृदय तो हमेशा तुम्हारे पास ही रहता है। बस समझ लो, संक्षेप में यही मेरे प्रेम का सार है। श्री राम द्वारा सीता के लिए दिया गया संदेश देखने में ऐसा लगता है जैसे कि एक सामान्य प्रेमी का अपनी प्रेमिका के लिए दिया गया संदेश हो, जो अपनी प्रेमिका के विरह में दुखी है और उससे एक पल का वियोग भी सहन नहीं कर सकता। परंतु जब हम इस बात को ध्यान में रखें कि श्री राम मानव शरीर में स्वयं परमात्मा हैं और सीता जी आत्मा हैं, तो वास्तव में ये परमात्मा के ही वचन हैं कि आत्मा को पुनः अपने साथ मिलाने के लिए परमात्मा भी बेचैन है। संत महात्मा हमें समझाते हैं कि आत्मा परमात्मा से मिलने के लिए जितना आतुर रहती है, परमात्मा भी उससे मिलने के लिए सौ गुना अधिक आतुर रहता है। कई बार जब हम परमात्मा के वियोग में दुखी होते हैं और सोचते हैं कि परमात्मा ने अपने आप को हमसे क्यों छिपा रखा है, हो सकता है ऐसा ना हो। हमारा उसको पुकारना वास्तव में उसका हमें पुकारना होता है। हमारी उससे मिलने की इच्छा भी असल में उसी की इच्छा का प्रतिबिंब है। जैसा कि महाराज चरण सिंह जी कहते हैं, यह परमात्मा ही है जो हमारे अंदर अपने लिए कशिश पैदा करता है। वही हमारे अंदर प्रभु नाम की इच्छा जगाता है। वही हमारे लिए ऐसी परिस्थितियाँ और वातावरण पैदा करता है जिससे हमारा ध्यान उसकी तरफ जाए और हम सुमिरन कर सकें। इस प्रकार हमारे अंदर बैठकर वह स्वयं अपनी ही बंदगी करता है। प्रभु राम का संदेश सुनकर सीता जी इतनी आनंद विभोर हो गईं कि उन्हें अपने शरीर की भी सुधि न रही। उनको सांत्वना देते हुए हनुमान ने आगे कहा, हे माता, कुछ समय और धैर्य रखिए। सेवकों को सुख देने वाले प्रभु राम और उनकी महिमा का स्मरण कीजिए। मेरी बात मानिए और अपना भय त्याग दीजिए। श्री राम के बाण अग्नि के समान हैं और उनके सम्मुख राक्षसों के समूह मात्र पतंगे और जुगनू हैं जो स्वयं ही इसमें जल जलकर मर जाएँगे। अतः हे माता, साहस रखो और इन राक्षसों को अब मरा ही समझो। यदि प्रभु राम को पता होता कि आप कहाँ हैं तो आपकी रक्षा में इतना विलंब न होता।
श्री राम के बाण उदय होते सूर्य की किरणों के समान हैं। उनके सामने अंधकार रूपी राक्षस नहीं ठहर सकते। हे माता, मैं आपको इसी समय वापस ले जा सकता हूँ, परंतु मेरे प्रभु ने इस तरह का कोई आदेश मुझे नहीं दिया। माता, आप धैर्य रखिए, अब बस कुछ ही दिनों की बात है। श्री राम स्वयं वानर सेना के साथ आएँगे और राक्षसों का नाश करके आपको ले जाएँगे। तब नारद जी तीनों लोकों में प्रभु का यशोगान करेंगे। हनुमान की बातें सुनकर अभी भी सीता जी के मन में एक शंका थी। उन्होंने कहा, हे पुत्र, सभी वानर तो तुम्हारी तरह छोटे शरीर वाले होंगे, परंतु राक्षस योद्धा तो बहुत बलवान हैं। मुझे विश्वास नहीं हो रहा कि वानर युद्ध में राक्षसों को कैसे हरा पाएँगे। यह सुनकर हनुमान ने सीता जी को अपना असली रूप दिखाया, जो सोने के पर्वत जैसा विशाल, युद्ध में भयंकर, अत्यंत शक्तिशाली, साहसपूर्ण और शत्रुओं के मन में भय उत्पन्न करने वाला था। उसके विशाल स्वरूप को देखकर सीता जी पूरी तरह से आश्वस्त हो गईं। पुनः अपने शरीर को छोटा करके हनुमान ने कहा, हे माता, एक शाखा से दूसरी शाखा पर कूदने वाले हम वानर चंचल स्वभाव के होते हैं और हम में इतनी बल बुद्धि भी नहीं होती, परंतु प्रभु राम के आशीर्वाद और शक्ति से जैसे कि एक छोटा सा सांप पक्षियों के राजा गरुड़ को खा सकता है, वैसे ही दुर्बल व्यक्ति भी बलवान को हरा सकता है। भगवान राम की शक्ति और महिमा में कहे गए हनुमान के वचन उसकी श्रद्धा और भक्ति को प्रकट करते हैं, जिन्हें सुनकर सीता जी को बहुत सुख मिला। हनुमान को प्रभु राम का प्रिय जानकर सीता जी ने उन्हें आशीर्वाद देते हुए कहा, हे वत्स, तुम कभी वृद्धावस्था और मृत्यु को प्राप्त नहीं होगे, अर्थात तुम अजर अमर और गुणों का भंडार रहोगे। तुम्हारे बल और शील में वृद्धि हो और प्रभु राम तुम पर विशेष कृपा करें। सीता जी का आशीर्वाद सुनकर हनुमान भाव विभोर और प्रेममग्न हो गए। उन्होंने बार बार सीता जी के चरणों में सिर नवाया और हाथ जोड़कर कहने लगे, हे माता, मेरा जीवन धन्य हो गया, क्योंकि यह बात सर्वविदित है, आपका आशीर्वाद कभी व्यर्थ नहीं जा सकता। फिर उन्होंने स्नेहपूर्वक कहा, हे माता, वृक्षों पर लगे पके और रसीले फलों को देखकर मुझे बहुत भूख लग गई है। सीता जी ने उनको सावधान करते हुए बताया कि बड़े बलवान राक्षस योद्धा इस वन की रखवाली करते हैं। हनुमान ने उत्तर दिया, माता, यदि आपकी आज्ञा हो तो मुझे उन राक्षसों का कोई भय नहीं। हनुमान को बुद्धि और बल में निपुण देखकर सीता जी ने हनुमान से कहा कि प्रभु राम के चरण कमलों को हृदय में धारण करके जाओ और मीठे फलों का आनंद लो। तब सीता जी को सिर नवाकर हनुमान चल दिए। हनुमान खतरे में। हनुमान बाग में चले गए और फल खाने के बाद वृक्षों को उखाड़ उखाड़ कर फेंकने लगे। बाग को नष्ट होते देखकर बहुत से रखवाले योद्धा आगे बढ़े, परंतु हनुमान ने उन पर आक्रमण करके बहुत से योद्धाओं को मार गिराया। यह सुनकर रावण ने शीघ्र ही और योद्धाओं को वहाँ जाकर उस वानर को सबक सिखाने का आदेश दिया। हनुमान ने उनको आता देखकर ज़ोर से गर्जना की और ज्यों ही वे अशोक वाटिका में पहुँचे, उन पर धावा बोल दिया और बहुतों को मार डाला। उनमें से कुछ घायल होकर चिल्लाते हुए भाग गए और जाकर रावण को अपनी दुख भरी गाथा सुनाई। रावण ने तब अपने छोटे बेटे अक्षय कुमार को बुलाया, जो अपने बहुत से श्रेष्ठ योद्धाओं को लेकर अशोक वाटिका की ओर चल पड़ा। परंतु हनुमान पहले से ही तैयार थे। उनको आता देखकर हनुमान ने कुछ वृक्ष उखाड़े और घनघोर गर्जना करते हुए उन पर फेंक दिए, जिससे अक्षय कुमार सहित बहुत से योद्धा मारे गए। कुछ योद्धा बचकर भाग निकले और जाकर रावण को बताया कि वह वानर तो उनसे बहुत अधिक शक्तिशाली है। यह जानकर कि एक वानर ने उसके पुत्र को मार दिया है, रावण बहुत क्रोधित हो उठा। तब रावण ने अपने बड़े पुत्र, वीर योद्धा मेघनाद को भेजने का निश्चय किया। उसने उसे आदेश दिया कि उस वानर को मारना नहीं, बल्कि जीवित ही पकड़कर ले आना, क्योंकि वह स्वयं उसके बारे में जानना चाहता था। अपने भाई की मृत्यु के समाचार से अद्वितीय योद्धा मेघनाद भी बहुत क्रोध में था। हनुमान ने जब उस अजेय योद्धा को आते देखा तो उन्होंने एक विशाल वृक्ष को जड़ से उखाड़कर उस पर फेंक दिया, जिससे वह रथ से उछलकर नीचे गिर पड़ा। अपने शरीर से मेघनाद के बलवान योद्धाओं को मसल मसल कर मारने के पश्चात हनुमान ने अब मेघनाद पर धावा बोल दिया और दोनों में भयंकर युद्ध होने लगा। मेघनाद ने बहुत से शक्तिशाली हथियारों और अपनी मायावी शक्तियों का प्रयोग किया, परंतु हनुमान पर इनका कोई प्रभाव नहीं हुआ। अंत में मेघनाद ने ब्रह्मास्त्र प्रयोग करने का निश्चय किया। वह दिव्य अस्त्र जो स्वयं ब्रह्मा जी से उसे प्राप्त हुआ था। जैसे ही हनुमान ने मेघनाद को ब्रह्मास्त्र छोड़ते देखा तो उन्होंने मन में विचार किया कि यदि वह दिव्य अस्त्र से बचने की कोशिश करते हैं तो ब्रह्मा जी की महिमा का अनादर होगा।
अतः ब्रह्मा जी को सम्मान देते हुए वह ब्रह्मास्त्र लगते ही मूर्छित होकर धरती पर गिर पड़े। परंतु गिरते हुए भी उन्होंने अपने विशाल शरीर से बहुत से राक्षसों को कुचल दिया। हनुमान को मूर्छित देखकर राक्षसी सेना ने उनको नागपाश से बाँध लिया और उठाकर रावण के पास ले गए। पार्वती को इस प्रसंग का वर्णन करते हुए शिव जी कहते हैं, हे पार्वती, देखो, जिस प्रभु का नाम लेकर विवेकी पुरुष अपने जन्म मरण के बंधन को काट लेता है, क्या उस प्रभु की इच्छा के बिना कोई उनके दूत को बंधन में डाल सकता है? हनुमान ने स्वयं ही अपने आप को बंदी बनवा लिया, क्योंकि प्रभु के सेवा कार्य के लिए ऐसा करना ज़रूरी था। जासु नाम जपि सुनहु भवानी, भव बंधन काटही नर ज्ञानी। तासु दूत की बंध तरु आवा, प्रभु कारज लगी कप ही बंधावा। नगरवासियों ने जब यह सुना कि उस आतताई शैतान वानर को पकड़कर रावण के दरबार में लाया जा रहा है तो वे उसका तमाशा देखने के लिए महल की ओर दौड़ पड़े। रावण उसे देखते ही हंसने लगा और अपशब्द कहकर उसे चिढ़ाने लगा। परंतु अपने पुत्र की मृत्यु का ख्याल आते ही वह शोक से भर गया। उसने पूछा, अरे वानर, तू कौन है? किसके बल पर तूने अशोक वन को उजाड़ कर नष्ट कर दिया है? हे मूर्ख, क्या तूने कभी रावण के नाम और उसके बल पराक्रम के बारे में नहीं सुना? मैं देख रहा हूँ कि तू बहुत बलवान और निडर है। तूने राक्षसों को किस अपराध के कारण मारा है? अरे मूर्ख, क्या तुझे अपने मारे जाने का कोई भय नहीं? हनुमान ने रावण की ओर देखते हुए निडरता से उत्तर दिया, हे रावण, सुनो, जिसका बल पाकर माया असंख्य ब्रह्मांडों की रचना करती है, जिसकी शक्ति से ब्रह्मा, विष्णु और महेश संसार का सृजन, पालन और संहार करते हैं, जिसके बल पर सहस्र फन वाला शेषनाग पर्वतों और वनों सहित सारी पृथ्वी को सिर पर धारण किए हुए है, और जो देवताओं की रक्षा और तुम जैसे दुष्टों को दंड देने के लिए बार बार संसार में अवतरित होते हैं, यह वही हैं जिन्होंने शिव जी के कठोर धनुष को तोड़कर तुम्हारे सहित सभी राजाओं के गर्व को चूर चूर कर दिया था। उन्होंने खर, दूषण और बाली जैसे अतुलनीय योद्धाओं को मारा है। वीरता में जिनकी कोई बराबरी नहीं कर सकता था।
जिनकी शक्ति के एक कण मात्र से तुमने समस्त चराचर जगत को जीत लिया है और जिनकी प्रिय पत्नी को तुम धोखे से हर लाए हो, मैं उन्हीं का दूत हूँ। हनुमान ने तब व्यंग करते हुए कहा, मैं तुम्हारी शक्ति को तो बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। याद करो, जब बाली और सहस्रबाहु के साथ युद्ध में तुम शक्तिहीन हो गए थे। हे राक्षसों के राजा, मुझे भूख लगी थी, इसलिए मैंने कुछ फल तोड़कर खा लिए और वानर स्वभाव होने के कारण कुछ शाखाएँ भी तोड़ दी। परंतु जब कुछ दुष्ट राक्षस मुझे मारने लगे तो हे राजन, देह तो सबको प्यारी होती है, तो अपने बचाव के लिए मैंने उन्हें मार दिया। परंतु मैंने सिर्फ उन्हें ही मारा है जिन्होंने मुझे मारने की कोशिश की थी। अब सिर्फ इसी कारण तुम्हारा पुत्र मुझे बांध कर ले आया है। मुझे इसके लिए कोई लज्जा या शर्म नहीं, क्योंकि मैं तो केवल अपने प्रभु का कार्य पूर्ण करने के लिए आया हूँ। हनुमान ने तब उस अहंकारी रावण से विनम्रतापूर्वक कहा, हे रावण, मैं तुमसे हाथ जोड़कर विनती करता हूँ, अपना अहंकार त्याग कर मेरी बात ध्यान से सुनो। तुम अपने कुल की मर्यादा और अपने परिवार के विषय में विचार कर देखो। अपना भ्रम छोड़कर प्रभु राम से विनती करो, जो अपने भक्तों को अभयदान देकर निर्भय कर देते हैं। यम जो देवता, राक्षस और समस्त संसार को खा जाता है, वह भी उनसे भयभीत रहता है। ऐसे प्रभु से भूल कर भी वैर मोल ना लो। मैं विनती करता हूँ कि सीता जी को वापस कर दो। राक्षसों को मारने वाले प्रभु राम शरणागत की रक्षा करने वाले और दया के सागर हैं। यदि तुम उनकी शरण में जाओ तो वे तुम्हारा अपराध क्षमा करके तुम्हें भी अपनी शरण में ले लेंगे। श्री राम के चरण कमलों को अपने हृदय में धारण करके तुम लंका पर निष्कंटक राज्य करो। हे दशग्रीव, मैं शपथ लेकर कहता हूँ कि श्री राम के विरोधी की रक्षा कोई नहीं कर सकता। यदि तुम श्री राम से शत्रुता करोगे तो सहस्रों ब्रह्मा, विष्णु और शिव भी तुम्हें नहीं बचा सकते। अत्यधिक मोह और अज्ञानता से उत्पन्न इस दुखदाई अहंकार का त्याग कर दो और रघुकुल के स्वामी कृपा सिंधु प्रभु राम का भजन करो। सुनु दस कंठ कहूं पनरोपी, विमुख राम त्राता नहीं कोपी। शंकर सहस विष्णु अज तोही, सकहि न राखी राम कर द्रोही। मोह मूल बहुसूल प्रद त्यागहु तम अभिमान, भजहु राम रघुनायक कृपा सिंधु भगवान।
रावण अहंकार पूर्वक जोर जोर से हंसने लगा और बोला, देखो तो कौन है यह? एक बंदर ज्ञानी गुरु बनने चला है। अरे दुष्ट, तू मुझे लंका के अजय राजा को सीख देने का दुस्साहस कर रहा है। निश्चय ही तेरा अंत निकट है। हनुमान ने बीच में ही टोकते हुए कहा, यह तेरी बुद्धि का फेर है। हे लंकेश, सुनो, इसके विपरीत होने वाला है, अर्थात मेरा नहीं, तेरा अंत निकट आ रहा है। हनुमान के वचन सुनते ही रावण क्रोध से आग बबूला हो गया और कहने लगा, अरे कोई इस दुष्ट को मार क्यों नहीं देता? यह सुनते ही राक्षस उसे मारने के लिए दौड़े। ठीक उसी समय विभीषण ने दरबार में प्रवेश किया। उसने सिर झुकाकर रावण को प्रणाम करते हुए नम्रतापूर्वक कहा कि हनुमान तो एक दूत है और नीति के अनुसार दूत को मारना उचित नहीं, इसे कोई और दंड देना ही ठीक है। हनुमान द्वारा लंका दहन। सभी ने विभीषण की सलाह को उचित माना। रावण ने हंसते हुए कहा, ठीक है, इसको वापस भेजने से पहले इसका अंग भंग कर दो, अर्थात इसके शरीर का कोई अंग तोड़ दो। मैं तुम्हें एक राज की बात बताता हूं। बंदर को अपनी पूंछ से बहुत लगाव होता है, अतः तेल में एक कपड़ा डुबोकर इसकी पूंछ पर लपेटकर आग लगा दो। जब बिना पूंछ का यह बंदर अपने स्वामी के पास जाएगा तो इसका स्वामी भी इसके साथ यहां आएगा। देखें तो सही, इसका स्वामी कौन है जिसकी यह बंदर इतनी बड़ाई कर रहा है। यह सुनकर हनुमान मन ही मन मुस्कुराने लगे। राक्षस राजा के कर्मचारी और सेवक शीघ्रता से कपड़ा और तेल लाकर हनुमान की पूंछ पर लपेटने लगे। तब हनुमान कौतुक दिखाने के लिए अपनी पूंछ को इतना लंबा करते गए कि लंका का सारा तेल और कपड़ा भी कम पड़ गया। बंदर का तमाशा देखने के लिए लंकावासी अपने घरों से बाहर निकल आए और वे हनुमान को ठोकर मार मारकर हंसने लगे और तालियां बजाते, ढोल नगाड़े बजाते उसे लंका की गलियों में घुमाने लगे और फिर उसकी पूंछ में आग लगा दी। राक्षस यह देखकर निराश हो गए कि आग की लपटों को देखते ही हनुमान ने अपना आकार बहुत छोटा कर लिया। फिर शीघ्रता से अपने आप को बंधनों से मुक्त करके वह कूदकर सोने के महलों पर चढ़ गए। ऊपर पहुंचकर हनुमान ने फिर अपने आप को इतना विशाल कर लिया कि उनका शरीर आकाश को स्पर्श करता दिखाई देने लगा।
उसी समय भगवान की प्रेरणा से तेज हवा चलने लगी। हनुमान जी अट्टहास करके गरजे और बड़ी फुर्ती से एक भवन से दूसरे भवन पर कूदते हुए सारी लंका को आग लगा दी। लंका को जलते देखकर नगरवासी भयभीत होकर चिल्लाने लगे, हाय, अब हमें कौन बचाएगा? हमने तो पहले ही कहा था कि यह कोई साधारण वानर नहीं, कोई देवता ही वानर का रूप धारण करके आया है। साधु पुरुष के अपमान का यह फल है कि सारी नगरी धू धू करके जल रही है, मानो इसका कोई मालिक ही ना हो। इस प्रकार एक क्षण में सारा नगर जलकर राख हो गया। केवल एक विभीषण का महल बच गया, जिसे विभीषण का मान रखने के लिए हनुमान ने जानबूझकर छोड़ दिया था। संत रज्जब कहते हैं, यदि तुम उस अनामी प्रभु से प्रेम करते हो और अंतर में ध्यानावस्था में उस निराकार परमात्मा के दर्शन करते हो, तो तुम भी हनुमान की तरह बिना नाव के समुद्र लांघ सकते हो।